Hello friends, welcome to editorial analysis by simplified civil services. आज Oct19 को टोटल पाँच आर्टिकल डिस्कस किए जाएंगे। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो है फियर फैक्टर। इस आर्टिकल में हम बेस इफेक्ट के बारे में समझेंगे कि किस तरीके से बेस इफेक्ट इन्फ्लेशन एस्टिमेशन या फिर जीडीपी एस्टिमेशन पे इम्पैक्ट डालते हैं। ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आप लोग इसको अच्छे से समझिए। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो है the aboriginal referendum in Australia. इसमें बेसिकली हम मेंस के पर्सपेक्टिव से ऑस्ट्रेलिया कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में समझेंगे और ये आपको मेंस में पूछा जा सकता है कंपैरिजन में इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन और ऑस्ट्रेलिया कॉन्स्टिट्यूशन के जो बीच में अमेंडमेंट में डिफरेंस है उसके बारे में। नेक्स्ट आर्टिकल की बात करते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा है what caused largest marsquake, why answer surprise scientist. इसके बाद हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है vizhinjamport के बारे में, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। और हमारा लास्ट आर्टिकल है severe spell of drought in Amazon, causes impact and warning bells. Total पांच आर्टिकल डिस्कस किए जाएंगे डिटेल में। साथ ही अगर आप लोगों को हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है, हम लोगों का एक्सप्लेनेशन पसंद आ रहा है, तो प्लीज़ आप लोग लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। आइए शुरू करते हैं आर्टिकल डिस्कशन। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है फियर फैक्टर। यह आर्टिकल thehindu में आया है और जी एस थ्री इकॉनमी के पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है। इस आर्टिकल में हम एक कॉन्सेप्ट के बारे में समझेंगे, बेस इफेक्ट। बेस इफेक्ट का आपने नाम बहुत बार सुना होगा कि बेस इफेक्ट के कारण इन्फ्लेशन जो है ज़्यादा हो गया है, बेस इफेक्ट के कारण कम हो गया है, जीडीपी ज़्यादा हो रही है, जीडीपी कम हो रही है, उसका रीज़न बेस इफेक्ट है। तो आखिर ये बेस इफेक्ट होता क्या है, इसको समझा जाएगा इस आर्टिकल के थ्रू। शुरू करते हैं आर्टिकल। आर्टिकल न्यूज़ में क्यों है? तो रिसेंटली सितंबर का डेटा रिलीज़ हुआ है इन्फ्लेशन का, जो कि ईज़ हो गया है, फाइव परसेंट पर पहुंच गया है। अगर हम जुलाई की बात करें तो जो इन्फ्लेशन रेट था वो seven point four four percent पे पहुंच चुका था। फाइव परसेंट पे आने का मतलब जो इन्फ्लेशन टारगेटिंग थ्रेशोल्ड है फोर प्लस माइनस टू, यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है कंज्यूमर्स के लिए, क्योंकि इन्फ्लेशन अब कंट्रोल लेवल पर पहुंच चुका है। इन्फ्लेशन के बारे में अगर बात करें, एकदम नॉर्मल सी चीज़ें अपने को पता है ऑलरेडी। इन्फ्लेशन मतलब मुद्रास्फीति, इन्फ्लेशन मतलब होता है general level of increase in prices of goods and services. ठीक है, तो जो गुड्स एंड सर्विसेज के general level of increase in prices, उसको क्या कहा जाता है? इन्फ्लेशन। हम लोग जो इन्फ्लेशन कैलकुलेट करते हैं वो दो तरीके के हो सकते हैं। एक हो सकता है हेडलाइन इन्फ्लेशन। हेडलाइन इन्फ्लेशन में वोलेटाइल कंपोनेंट इंक्लूड किए जाते हैं। वोलेटाइल कंपोनेंट में क्या-क्या आता है?
फ्यूल हो गए, वेजिटेबल्स हो गए, है ना, फूड प्राइसेस बेसिकली। तो फूड के जो प्राइसेस हैं वो बहुत सारे एक्सटर्नल फैक्टर पे डिपेंड करते हैं, जैसे मानसून हो गया, वैसे ही फ्यूल जो है एक्सटर्नल फैक्टर पे डिपेंड करता है। अगर बाहर जैसे अभी पैलेस्टीन कन्फ्लिक्ट हुआ है तो फ्यूल प्राइसेस बढ़ गए, तो ये जो इन्फ्लेशन है हेडलाइन इन्फ्लेशन, ये वोलेटाइल कंपोनेंट को मिला करके कैलकुलेट किया जाता है, एस्टिमेट किया जाता है, और ये ही इन्फ्लेशन हमारे जो कंज्यूमर हैं उन्हें फेस करना पड़ता है, उन्हें पे करना पड़ता है, और इसी सी पी इसी के थ्रू हम सी पी आई भी कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट हमारा है कोर इन्फ्लेशन। इसमें कोर इन्फ्लेशन में वोलेटाइल कंपोनेंट नहीं होते और ये हमें एक्चुअल बताता है कि general level of price rise कितना हो रहा है गुड्स एंड सर्विसेज में जो इकॉनमी में प्रोड्यूस हो रहे हैं। ये एक्चुअल पिक्चर बताता है। हालांकि जो रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट डिसाइड होता है वो हेडलाइन इन्फ्लेशन या सीपीआई से डिसाइड किया जाता है। उर्जित पटेल की कमेटी 2014 में बनी थी, उन्होंने कहा था कि सीपीआई से ही डिसाइड किया जाएगा रेपो रेट कितना होना चाहिए और नहीं होना चाहिए। ये हमारे बेसिक कंसेप्ट हो गए। अब बात करते हैं कि इन्फ्लेशन कम क्यों हुआ। कम होने का रीज़न है dip in volatile prices of vegetable and tomatoes, क्योंकि अराइवल हुआ है टोमेटोज़ का मार्केट में, सप्लाई बढ़ गई है, डिमांड उतनी ही थी, सप्लाई डिमांड मैच कर गई, प्राइसेस जो है कम हो गए। ठीक है, पहले सप्लाई कम हो गई थी क्योंकि क्रॉप लॉसेस हुए थे हिमाचल प्रदेश में, जो क्या हो गया था, फ्लड आ गया था, उससे बहुत लॉसेस हो गए थे, उसके कारण प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, वेजिटेबल के प्राइसेस भी बढ़ गए थे, लेकिन अभी ये ईज़ हो गए हैं क्योंकि सप्लाई दोबारा से बढ़ गई है। दूसरा रीज़न क्या है, बेस इफेक्ट फ्रॉम सितंबर 2022। सितंबर में कितना था इन्फ्लेशन, 7.4%। तो सितंबर में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन था, इसलिए जो अभी इन्फ्लेशन कैलकुलेट करने में आया है, इन्फ्लेशन हमेशा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे होता है। मतलब अगर सितंबर 2023 का कर रहे हैं तो उसका बेस क्या होगा, सितंबर 2022। ठीक, अब ये बेस इफेक्ट होता क्या है इसको समझते हैं। मान लीजिए 2022 में सितंबर में प्राइसेस 100 से 110 रुपये पहुंच गए। ठीक है, तो कितना जो है इन्फ्लेशन हुआ, 10% इन्फ्लेशन आएगा, 110 माइनस 100 डिवाइड बाय 100, तो ये हो गया 10 अपॉन 100 इंटू 100, तो ये हो जाएगा 10%। अब यहाँ पर जो प्राइस बदला है वो कितना रुपये बदला है, 10 रुपीज़। इन्फ्लेशन कितना आया, 10%। अब 2023 की बात करें तो प्राइसेस कितने हैं, 110। बेस प्राइस क्या है, 110, क्योंकि हम इससे कैलकुलेट कर रहे हैं लास्ट सितंबर से। और प्राइसेस अब कितने बढ़ चुके हैं, 121, मतलब टोटल कितना चेंज आया, 11 रुपये।
अब ग्यारह रुपये का हम जब परसेंटेज निकालेंगे तो टोटल कितना आएगा, one twenty one minus one one zero, तो ये हो जाएगा eleven divided by one one zero into hundred, तो ये कितना हो गया, टेन परसेंट। अभी भी परसेंटेज कितना आ रहा है, टेन परसेंट। इन्फ्लेशन अभी भी दस परसेंट है, लेकिन अगर आप प्राइस राइज देखेंगे तो कितना रुपए बढ़ा है, ग्यारह रुपये बढ़ा है। यहाँ कितना बढ़ा था, दस रुपये। इसका मतलब क्या है, ये बेस इफेक्ट के कारण जो है इन्फ्लेशन दस परसेंट आया है, कम आया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बेस ज़्यादा है। अगर यही बेस यहाँ पर सौ होता तो क्या होता, ग्यारह पर ग्यारह परसेंट आ जाता। मान लीजिए ये सौ है और एक सौ ग्यारह रुपये बढ़े हैं, एक सौ ग्यारह हो गया, तो टोटल कितना होता, ग्यारह अपॉन हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ग्यारह परसेंट। तो परसेंटेज ज़्यादा आता है इन्फ्लेशन का, क्योंकि यहाँ पर ग्यारह रुपये हैं लेकिन इन्फ्लेशन कम आया है बेस इफेक्ट के कारण, क्योंकि यहाँ पर जो बेस है वो बड़ा है। उसी तरीके से सितंबर में बेस 7.4 परसेंट इन्फ्लेशन ज़्यादा था, तो हाई बेस के कारण थोड़ा बहुत भी उसमें अगर चेंजेस आए हैं तो मतलब ज़्यादा चेंज भी आया होगा तो भी जो हमारा इन्फ्लेशन आएगा वो कम आया है फाइव परसेंट। इसलिए जो है ये कम इन्फ्लेशन दिखा रहा है और इसलिए इसे कहा गया है कि पार्टली बेस इफेक्ट के कारण ये इन्फ्लेशन कम आया है। होपफुली आपको ये बेस इफेक्ट वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। जैसे जैसे बेस बढ़ता है तो चेंज बहुत ज़्यादा होने की ज़रूरत है, तब जो है सिमिलर परसेंटेज आएगा। अगर बेस छोटा है तो थोड़े से चेंज में भी परसेंटेज बहुत हाई हो जाता है। जैसे मान लीजिए बेस एक है और दो रुपये पहुंच गया एक का प्राइस, तो कितना परसेंट बढ़ा, सौ रुपये, सौ परसेंट। और अगर मान लीजिए दस है और प्राइसेस अभी भी एक रुपये बढ़े, ग्यारह पहुंच गया, तो परसेंट कितना होगा, दस परसेंट। इसका मतलब जैसे जैसे ये बेस बढ़ते जाएगा वैसे वैसे परसेंटेज कम होते जाते हैं। ये होता है बेस इफेक्ट का मतलब। होपफुली आपको ये समझ में आ गई होगी। यही बस कॉन्सेप्ट के बारे में बात करना था। उसके अलावा अब हमें आगे का क्या है, इसमें यही सब लिखा हुआ है कि एल नीनो और पैलेस्टीन इशू जिसके कारण फ्यूल प्राइसेस, एल नीनो के कारण वेजिटेबल प्राइसेस, आने वाले समय में भी इन्फ्लेशन बढ़ने की संभावना है। दैट्स इट, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। होपफुली ये चीज़ें आपको समझ में आ गई हो। नेक्स्ट आर्टिकल है the Aboriginal referendum in Australia. यह आर्टिकल द हिंदू में आया है और जी एस टू मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। प्री के पर्सपेक्टिव से भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता होना चाहिए ये सारी चीज़ें न्यूज़ में क्यों हैं, पूछा जा सकता है किसी तरीके से। पर मेंस के पर्सपेक्टिव से इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूपीएससी में पिछले तीन से चार साल में एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, comparison comparison between the constitutional provisions of different countries and India. For example UK और इंडिया के बीच में रिसेंट 2023 में आया था ब्रिटिश पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी और इंडिया पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के बीच का डिफरेंस। 2020 में जो है यूके की जो जुडिशरी है, इंडिया की जुडिशरी, दोनों के बीच का डिफरेंस पूछा गया था।
उसके पहले यूएस के बारे में पूछा जा चुका है, तो ये कंपैरिजन पूछे जाते हैं, फ्रांस से रिलेटेड भी पूछा जा चुका है। तो इस तरीके के कंपैरिजन आपको लगातार पूछे जा रहे हैं। इसमें ऑस्ट्रेलिया कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी मिल रही है, इसलिए आपको ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया जाता है ऑस्ट्रेलिया में, उसके बारे में पढ़ेंगे, वो इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट है। रेफरेंडम हुआ, अच्छी बात है, इसकी जानकारी होना चाहिए कि आखिर रेफरेंडम क्यों हुआ है, क्या रीज़न है, क्या हो रहा था। लेकिन जो मेन पार्ट है जिस पे हमें फोकस करना है वो कॉन्स्टिट्यूशन है ऑस्ट्रेलिया का, वहाँ पर किस तरीके से अमेंडमेंट होते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, ये आपके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट होगा इस आर्टिकल का। शुरू करते हैं हमारा आर्टिकल। क्या हुआ है? A majority of Australian voter have rejected the proposal to establish an Aboriginal and Torres Strait Islander voice to Parliament, with the final result likely to be 40% voting yes and 60% voting no. क्या हुआ है? रिसेंटली एक प्रपोजल जो है किया था गवर्नमेंट ने, और वो प्रपोजल देने के बाद उसमें रेफरेंडम हुआ था। रेफरेंडम का मतलब क्या होता है? लोगों से डायरेक्टली वोटिंग करवाना और डिसाइड करना कि ये चीज़ होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। प्रपोजल क्या था? इस्टेब्लिश किया जा रहा था Aboriginal and Torres Strait Islander voice. ये है क्या? Basically it's an advisory body for the national parliament and government. तो ये एक बॉडी बनाने की बात की जा रही थी जो पर्टिकुलरली किस पे फोकस करेगी? Aboriginal and Torres Strait आइसलैंडरों पे। कौन है ये? ये एब ओरिजिनल लोग क्या हैं? They are indigenous people. अब बात की जाए अगर पॉपुलेशन की तो नॉन इंडिजिनस पॉपुलेशन कितनी है? 96%। इंडिजिनस कितनी है? 3.3%। इंडिजिनस पीपल एक्चुअल में है क्या? जैसे हमारे यहाँ ट्राइबल लोग होते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर इंडिजिनस पीपल हैं। इन लोग लगभग साठ हज़ार सालों से ऑस्ट्रेलिया में रह रहे हैं और इनकी खुद की हिस्ट्री है, खुद के ट्रेडिशंस हैं, खुद की लैंग्वेज है। तो बेसिकली ये वाइट पीपल से अलग हैं और इनकी हिस्ट्री बहुत पुरानी है। अगर हम इस 3.3% को डिवाइड करें तो एब ओरिजिनल का परसेंटेज कितना है इस 3.3% पॉपुलेशन में? 91%। और टॉरेस स्ट्रेट, स्ट्रेट आइसलैंडर का पॉपुलेशन कितना है? 4.4%। और बोथ की बात की जाए, जो दोनों को, जो खुद को दोनों की तरह आइडेंटिफाई करते हैं वो 4.4% है। इनकी पॉपुलेशन फर्स्ट प्लेस पे कम क्यों हुई? तो वो कम इसलिए हुई क्योंकि यहाँ पर ब्रिटिश का अराइवल हुआ और ये बहुत ऑब्वियस रीज़न है। 1788 में ब्रिटिश अराइवल होने के कारण स्लेवरी, किलिंग्स और जो न्यू डिसीजेस हैं उनका भी अराइवल हुआ, जिसके कारण बहुत सारे जो इंडिजिनस पीपल हैं उनकी जान गई और उसके कारण इनकी पॉपुलेशन काफ़ी कम होती चली गई।
नाइनटीन सेवेंटीज़ के लेट तक one in the three children were forcibly remove from their families for assimilation into white society. तीन में से एक बच्चों को हमेशा रिमूव कर दिया जाता था इंडिजिनस फैमिली से, ताकि वाइट सोसाइटी में उन्हें असिमिलेट किया जा सके। ये कब तक हो रहा था? नाइनटीन सेवेंटीज़ के लेट तक हो रहा था ऐसा। गवर्नमेंट ने अपोलोजाइज भी किया था, कहा था ये जो स्टोलन जनरेशन है इसके लिए हमें माफ़ी चाहिए। 2008 में ये स्टोलन जनरेशन के लिए माफ़ी मांगी गई थी। ये स्टोलन जनरेशन जो वर्ड है ये आपको प्री में पूछा जा सकता है कि किस कंटेक्स्ट में जो है ये बात की गई है, और इसलिए आपको ये वर्ड जो है रिसेंटली इन द न्यूज़ में पूछा जा सकता है, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। इस आर्टिकल से सिर्फ ये एक क्वेश्चन बन सकता है प्री पर्सपेक्टिव से। अब मेन आस्पेक्ट पे आते हैं जिस पे हमारा फोकस है, वो है ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन। ऑस्ट्रेलिया का कॉन्स्टिट्यूशन सबसे पहली बात तो रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, और यहाँ पर अगर हमें कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट कराना है तो अमेंडमेंट कराने के लिए रेफरेंडम कराना पड़ता है। रेफरेंडम का मतलब क्या होता है? आप कोई भी सबसे पहले एक प्रपोजल देते हैं, उस प्रपोजल में यस और नो करके वोटिंग होती है। जितनी भी जनता होगी वो सारी जनता मिलके क्या करेगी, यस और नो वोटिंग देगी, और अगर मेजॉरिटी मिलेगी तभी ये प्रपोजल क्या होगा, फाइनली सक्सीड होगा, और उसके बाद ही कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया जा सकता है। रेफरेंडम का मतलब ये होता है। तो इसका मतलब ये है कि रेफरेंडम कराना बहुत डिफ़िकल्ट टास्क है, इतना आसान नहीं है, बहुत कॉस्टली एक्सरसाइज है, लॉन्ग टाइम कंज्यूमिंग एक्सरसाइज है, तो बहुत आसान नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना ऑस्ट्रेलिया में। अब बात करते हैं कि ऑस्ट्रेलिया की अमेंडमेंट प्रोसेस क्या है। तो वहाँ पर डबल मेजॉरिटी की ज़रूरत होती है रेफरेंडम के साथ साथ। डबल मेजॉरिटी का मतलब क्या है? पहले तो जितने भी लोग रहेंगे रेफरेंडम में, जितनी भी पॉपुलेशन है यस और नो करके वोट डालेगी, और 51% पॉपुलेशन का वोट अगर यस होगा तो क्या हो सकता है, ये अमेंडमेंट हो सकता है। फर्स्ट कंडीशन ये है। और दूसरी, वहाँ पर सिक्स स्टेट्स हैं। सिक्स स्टेट का मतलब क्या होता है, वहाँ पर टोटल जैसे अपने यहाँ ट्वेंटी एट स्टेट है, वहाँ पर सिक्स स्टेट है। स्टेट में भी मेजॉरिटी चाहिए, मतलब अलग-अलग स्टेट जो है क्या करना चाहिए, मेजॉरिटी में वोट देना पड़ेगा। तो टोटल फोर स्टेट की हमें मेजॉरिटी चाहिए होगी अगर रेफरेंडम पास कराना है तो। हालांकि वहाँ पर जैसे अपने यूनियन टेरिटरी है वहाँ पर भी टेरिटरीज़ है, लेकिन उनका वोट स्टेट में काउंट नहीं होता है। स्टेट मेजॉरिटी में जो लोग हैं उनके वोट में वो उन वहाँ के रहने वाले लोगों का वोट काउंट होता है। तो ये डबल मेजॉरिटी लगती है कहाँ पर, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करने के लिए ऑस्ट्रेलिया में। बहुत डिफ़िकल्ट है यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करना। टोटल अगर बात करें 1901 से तो टोटल 45 टाइम्स जो है यहाँ रेफरेंडम वोटिंग हुई है और ओनली 8 टाइम ये सक्सीड हुआ है। ये समझ में आया? यहाँ पर बहुत डिफ़िकल्ट है इंडिया में, इससे काफ़ी ज़्यादा आसान है। इंडिया में रेफरेंडम कराना बहुत मुश्किल है क्योंकि इंडिया में पॉपुलेशन डेढ़ सौ करोड़ है, है ना। बार बार इतने लोग वोट करने जाएंगे यस और नो के लिए किसी एक सिंपल इशू के लिए, तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्या है, यहाँ पर वोटिंग कंपलसरी है। ठीक है, तो इस तरीके की क्वेश्चन भी आपको पूछे जा सकते हैं कि क्या इंडिया में वोटिंग कंपलसरी की जानी चाहिए जैसे कि ऑस्ट्रेलिया में की गई है। तो ऑस्ट्रेलिया में वोटिंग कंपलसरी है और 18 साल से ऊपर के लोगों को वोट डालना हमेशा पड़ता ही है। यहाँ पर वोटर टर्नआउट रेट की बात की जाए तो हमेशा 90% से ऊपर ही रहता है। वोटिंग कंपलसरी 1924 में यहाँ पर की गई थी। ठीक है, तो ये दो चीज़ें इस आर्टिकल से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको समझने की ज़रूरत थी। होपफुली ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। जो रेफरेंडम हुआ है वो फेल हो गया है, 40% लोगों ने नो बोल दिया है, 60% लोगों ने यस का, ओ सॉरी, 40% लोगों ने यस कहा था और 60% लोगों ने नो कह दिया है। तो ये रेफरेंडम यहीं ख़त्म हो चुका है, स्टेट मेजोरिटी की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। ठीक है, तो ये बाकी आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी। होपफुली आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी। तो ये हमारा आर्टिकल था। नेक्स्ट आर्टिकल है what caused largest Mars quake, why answer surprise scientist. यह आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में आया है और प्री के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, मेंस में नहीं पूछा जाएगा। करंट अफेयर्स के पर्सपेक्टिव से ये इंपॉर्टेंट है, इंफॉर्मेशन बेस्ड आर्टिकल है, जो भी स्टैटिक इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही है आपको उसे ध्यान में रखने की ज़रूरत है। क्या है इन्फॉर्मेशन, शुरू करते हैं article. On May 4, 2022, NASA InSight lander detected the largest quake yet recorded on Mars, one with 4.7 magnitude, fairly modest by Earth standards but strong for our planetary neighbour. तो क्या हुआ है, मई 2022 में मार्स में क्वैक आया। क्वैक मतलब वाइब्रेशंस के कारण पूरा मार्स हिला और उसको किसने रिकॉर्ड किया, नासा के द्वारा भेजे गए लैंडर ने, जिसका नाम क्या है, इनसाइट लैंडर। ये आपको याद रखना है। InSight lander is associated with Mars mission launched by NASA. ये स्टैटिक आपको चीज़ याद रखनी ज़रूरी है। अगर हम अर्थ के स्टैंडर्ड से देखें तो 4.7 मैग्नीट्यूड कोई बड़ा मैग्नीट्यूड नहीं है, लेकिन मार्स के स्टैंडर्ड में ये बहुत बड़ा अर्थ, अ, मार्स क्वैक है।
अब आगे बात करते हैं। Given Mars lack the geological process called plate tectonics that generate earthquake on our planet, scientist suspect a meteorite impact that cause this Mars quake. जैसे कि अर्थ होता है, अर्थ में हमारे यहाँ प्लेट टेक्टोनिक्स के कारण अर्थक्वेक आते हैं, क्योंकि अर्थ जो है सेवन प्लेट्स में डिवाइडेड है और वो सारी प्लेट मूव करती हैं। तीन तरीके की प्लेट होती हैं, एक कन्वर्जेंट, दूसरी डाइवर्जेंट और तीसरी transform boundary plates. Convergent plates इस तरीके से दोनों एक दो प्लेट्स जो है अलग-अलग प्लेट एक दूसरे में कन्वर्ज हो रही होती हैं। डाइवर्जेंट प्लेट्स दोनों एक दूसरे से दूर जा रही होती हैं और ट्रांसफॉर्म हॉरिजॉन्टली मूव कर रही होती हैं। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर फॉल्ट लाइन होने के कारण अर्थक्वेक आता है। कहाँ पर? अर्थ में। ऑब्वियसली क्वैक आता है अर्थ में इसी प्लेट टेक्टोनिक्स के कारण। लेकिन मार्स में ऐसी कुछ हमें जियोलॉजिकल एक्टिविटी के बारे में कोई जानकारी नहीं है। तो सबसे पहला जो ध्यान आया साइंटिस्ट को, सबसे पहले क्या लगा कि कोई मीटियोराइट के इम्पैक्ट के कारण क्या हुआ होगा, यहाँ पर क्वैक आया होगा। तो उन्होंने क्या देखना शुरू किया कि यहाँ पर कहाँ पर वो इम्पैक्ट बना है, क्रेटर को ढूंढना शुरू किया। लेकिन वो क्रेटर कहीं दिखाई नहीं दिया। तो फाइनली उन्होंने यही कंक्लूड किया कि ये टेक्टोनिक एक्टिविटी के कारण क्वैक मार्स में आया है, जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट है मार्स की फ्यूचर स्टडी के लिए, जियोलॉजिकल स्टडी मार्स के अंदर के लेयर को समझने के लिए। और ये बहुत बड़ा एविडेंस मिला है नासा को। ठीक है, तो ये मार्स के पर्सपेक्टिव से, मार्स को समझने के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। This represents a significant step forward in our understanding of Martian seismic activity and take us one step closer to better unraveling the planet tectonic process. ये हमें मार्स की जो टेक्टोनिक प्रोसेस है उसको समझने में और हेल्प करेगा, उसमें एक स्टेप, एक स्टेप हम और क्लोजर आ चुके हैं। अर्थ की बात करें तो अर्थ बहुत सारी प्लेट्स में, मेजर सेवन मेजर प्लेट्स में डिवाइडेड है और कई सारी माइनर प्लेट में डिवाइडेड है, ये हमको पहले से पता है। Martian crust is single solid plate. जो मार्शियन क्रस्ट है वो एक सिंगल सॉलिड प्लेट है। तो फिर किस तरीके से ये क्वैक आया होगा, यही बहुत बड़ा सवाल है। ठीक है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि सारा जो है मार्शियन फ्रंट में सब कुछ क्वाइट है। There are still fault that are active on Mars. The planet is slowly shrinking and cooling and there is still motion within the crust even though there are no active plate tectonics process going on anymore. This fault can trigger quakes. जो कुछ पंडित हैं, एनालिस्ट हैं, उनका कहना है कि ऐसा नहीं है कि बिल्कुल सिंगल सॉलिड प्लेट होने के कारण क्वैक बिल्कुल भी नहीं आएगा, कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है। जो मार्स प्लानट है वो धीरे धीरे श्रिंक हो रहा है, कूल हो रहा है और कुछ ना कुछ मोशन अभी भी है क्रस्ट के अंदर, और उसी के कारण ये फॉल्ट लाइन के कारण क्या हुआ है, क्वैक आया है, है ना। क्वैक मतलब तो पता है, जैसे अर्थ क्वैक है, अर्थ में जो वाइब्रेशंस आते हैं, है ना, जो एनर्जी रिलीज़ होती है नीचे से, उसके कारण वाइब्रेशंस आते हैं और उसी वाइब्रेशन को अर्थक्वेक कहा जाता है। उसी तरह से मार्स में भी ये वाइब्रेशंस देखे गए और उसे मार्स क्वैक कहा गया, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है मार्शियन जियोलॉजिकल प्रोसेस को समझने के लिए। बस इससे ज़्यादा और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है इस आर्टिकल में। होपफुली आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट आर्टिकल है vizhinjamport, latest row over mega project. यह आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में आया है और इंफॉर्मेशन बेस्ड आर्टिकल है, प्री पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और मेंस पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। आपको पता होना चाहिए पोर्ट कहाँ बन रहा है, इस पोर्ट के बारे में जो जो जानकारी है, इन्फॉर्मेशन, वो आपको पता होना चाहिए। काफ़ी कंट्रोवर्शियल ये पोर्ट है, इससे काफ़ी सारी कंट्रोवर्सी जुड़ी हुई है, रिसेंटली काफ़ी कंट्रोवर्सीज हुई है। ये 2015 में शुरू हुआ था बनना। कांग्रेस की उस समय सरकार थी केरला में। उन्होंने इस प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करने के लिए किसे दिया, Adani ports and S E Z private limited. उन्होंने कहा कि वो 1000 दिन में इसे कंप्लीट कर देंगे, लेकिन लगातार इसमें डीले होते जा रहे हैं। गवर्नमेंट की तरफ से डीले, पेंडेमिक के कारण डीले और फिर प्रोटेस्ट होने के कारण भी डीले। फिशरमैन का यहाँ प्रोटेस्ट हुआ था, जो लेटेस्ट कंट्रोवर्सी है। अब बात करते हैं प्रोजेक्ट की। प्रोजेक्ट के 3-4 पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला पॉइंट है कि ये कंट्री का first deep water transshipment port है। ट्रांसशिपमेंट होता क्या है? When goods are to be offloaded at an intermediate port and loaded onto a different ship to make it onward journey, it is called transshipment. Basically ये क्या है, एक ट्रांसशिपमेंट में क्या होता है, एक शिप आती है, यहाँ पर ट्रेवल की इस पोर्ट में उन लोगों ने क्या किए, इंटरमीडिएट जंक्शन है, जैसे दिल्ली की बात की जाए, यहाँ पर लोग आके ट्रेन बदलते हैं, फिर दूसरी ट्रेन में चढ़ते हैं। उसी तरीके से यहाँ पर सामान जो है क्या होता है, दूसरी जगह जाने के लिए डिस्ट्रीब्यूट होता है। उसी तरीके से ये ट्रांसशिपमेंट पोर्ट डेवलप किया है। यहाँ पर बहुत सारी शिप्स आएंगी, अनलोडिंग करेगी, ऑफलोडिंग करेगी, फिर दूसरी शिप में लोडिंग की जाएगी और फिर यहाँ से दूसरी शिप अपना उस जर्नी को ट्रैवल करना शुरू करेगी जहाँ उसे ये सामान पहुँचाना है। तो ये होता है ट्रांसशिपमेंट पोर्ट। ये पोर्ट में इंडिया की अभी तक बहुत ज़्यादा कमी थी। इंडिया के पास एक भी ट्रांसशिपमेंट पोर्ट नहीं था जो डीप वाटर हो। डीप वाटर का इम्पोर्टेंस क्या है अभी समझेंगे।
It has a natural depth of more than 18 meter, scalable up to 20 meter, which is crucial to get large vessel and mothership. जो बड़ी-बड़ी वेसल्स होती हैं, जो शिप्स होती हैं, उसके लिए हमें डीप वाटर की ज़रूरत होती है, अदरवाइज़ वो यहाँ पर डॉक नहीं कर सकते, यहाँ पर आके रुक नहीं सकते। तो अगर डीप वाटर पोर्ट नहीं होगा तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि यहाँ पर बड़े-बड़े शिप्स आएँ, और बड़े-बड़े जो शिप्स हैं उसमें बड़े-बड़े कार्गो होते हैं, उसको ही तो हमें हैंडल करना है, उसी के लिए तो हमें पोर्ट बनाने की ज़रूरत है। तो ये पोर्ट उसी पर्सपेक्टिव से बनाया जा रहा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, it is located 10 nautical miles from international shipping route. इसका मतलब ये, अगर मान लीजिए इंटरनेशनल शिपिंग रूट है, यहाँ पर एक पोर्ट है, बढ़िया जाओ यहाँ से लेफ्ट टर्न लो, राइट टर्न लो, what ever it is, यहाँ पर जाके अपना है ना जलपान गृह मतलब कुछ भी कर सकते हैं आप, है ना। पर्टिकुलरली ट्रांसशिपमेंट करना है तो ट्रांसशिपमेंट कर सकते हैं, फ्यूल भराना है फ्यूल भरा सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि शिपिंग जो रूट है इंटरनेशनल, जहाँ से सारी शिप जाती है, जहाँ से पूरा का पूरा क्या हो रहा है, ट्रेड एंड कॉमर्स हो रहा है, वो उससे सिर्फ 10 नॉटिकल माइल्स दूर है। ठीक है, तो इससे इंडिया को क्या फ़ायदा मिलेगा? इंडिया को काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, जैसे कि ये फॉरेक्स देगा, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट देगा, लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, रेवेन्यू शेयर बढ़ेगा। बेसिकली इंडिया का जितना भी अभी तक के ट्रांसशिपमेंट था वो कौन हैंडल कर रहा था? कोलंबो, सिंगापुर और क्लांग। जो भी बड़े-बड़े <clears throat> कार्गो होते थे, बड़े-बड़े शिप्स होते थे, वो इंडिया में आके नहीं आ पा रहे थे और उससे रिलेटेड बड़े-बड़े कार्गो भी नहीं आ रहे थे। और ट्रांसशिपमेंट मतलब इंटरमीडिएट जंक्शन का काम करने का जो काम था वो कोलंबो के पास जा रहा था, वो सारा का सारा रेवेन्यू कोलंबो के पास जा रहा था, इंडिया के पास कुछ भी नहीं था। अब इंडिया शिपिंग जो <clears throat> हमारा क्या है, शिपिंग इंटरनेशनल रूट है, उसके 10 नॉटिकल माइल पे पहुंच चुका है। और अब इंडिया के पास भी ऐसे बहुत सारे शिप्स आएंगे जो इंटरनेशनल रूट से जा रहे हैं, रुकेंगे, दूसरे शिप्स वहाँ से निकलेंगे और ये बहुत बड़ा हब बन सकता है आने वाले समय में। इंडिया को काफ़ी सारा रेवेन्यू होगा, फॉरेक्स मिलेगा और बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, ये सारे बेनिफिट्स होंगे। तो ये बेसिकली आपके लिए इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, प्री और मेंस दोनों पर्सपेक्टिव से। होपफुली आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। हमारा लास्ट आर्टिकल है severe spell of drought in Amazon causes impact warning bells. यह आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में आया है और आपके जी एस थ्री एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड इशू जब भी आएगा उसमें आप एग्जाम्पल के तौर पे अमेज़ॉन में होने वाले जो ड्रॉट स्पेल है उसका जिक्र कर सकते हैं, उसे मेंशन कर सकते हैं, इंट्रोडक्शन में यूज़ कर सकते हैं, एग्जाम्पल की तरह यूज़ कर सकते हैं, ऐसे में यूज़ कर सकते हैं।
प्री पर्सपेक्टिव से कुछ पॉइंट्स होंगे, वो आएंगे, उसको समझने की कोशिश करेंगे, कुछ कॉन्सेप्ट हैं उनको समझने की कोशिश करेंगे। शुरू करते हैं आर्टिकल। अमेज़न को क्या कहा जाता है? लंग्स ऑफ प्लानेट क्यों कहा जाता है उसको समझ लेते हैं। The rain forest cover nearly seven million square kilometre और about the area of Australia and store more than 150 billion metric ton of carbon. तो ये बहुत बड़ा रेन फॉरेस्ट एरिया है, ऑलमोस्ट ऑस्ट्रेलिया के बराबर, जितना ऑस्ट्रेलिया बड़ा है उतने बराबर ये रेन फॉरेस्ट एरिया है। क्या स्टोर करता है? कार्बन स्टोर करता है। कैसे स्टोर कर रहा है कार्बन? क्योंकि यहाँ प्लांट है ऑब्वियसली, इसलिए उसमें कार्बन स्टोर हो रहा है। 150 बिलियन मैट्रिक टन का कार्बन यहाँ स्टोर हो रहा है। लेकिन पिछले पाँच डिकेड में बातचीत की जाए तो कम से कम 17 से 20 परसेंट ऑफ अमेज़न जो फॉरेस्ट है वो डिस्ट्रॉय हो चुकी है, जिसके कारण जो क्लाइमेट चेंज है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और फ्रीक्वेंसी ऑफ ड्रॉट और फ्लड अक्रॉस द वर्ल्ड बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। तो ये सिर्फ साउथ अमेरिका की चिंता नहीं है, पूरी दुनिया की चिंता है अमेज़ॉन को सेफ रखना। अगर हम देखें तो ये कोई पहली बार नहीं आ रहे हैं ड्रॉट, 2021 में भी ड्रॉट स्पेल आए थे और इसी तरीके के ड्रॉट स्पेल आए थे, बहुत ख़तरनाक थे। एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट है इसमें जो आई है प्री पर्सपेक्टिव से, वो है Rio Negro, one of the world largest river by discharge level has fallen to record level of 13.59 metres near the city of Manaus, Brazilian authority said. तो जो रियो नेग्रो रिवर है ये रिसेंटली न्यूज़ में है और ये कौन सी जगह पे है? ब्राज़ील में। ये आपको पता होना चाहिए, प्री पर्सपेक्टिव से पूछा जा सकता है। प्लीज़ इसकी मैपिंग कर लीजिए, एक बार इसकी मैपिंग कर लेंगे तो आपको याद रहेगा हमेशा से। एक मैप जो है ज़रूर रखिए अपने पास, उसमें जो भी करंट में न्यूज़ेस प्लेसेस आ रहे हैं उसको मैप बनाते चलिए प्लेसेस को, ताकि आप जब भी एग्ज़ाम आए तो बस उसको एक बार पलट के पढ़ेंगे और आपका वो प्रिपेयर हो जाएगा। इस तरीके के क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा जो रिवर है उसको याद रखना है, रियो नेग्रो रिवर। अब बेसिकली ये जो ड्राई स्पेल है इससे हो क्या रहा है, दो चीज़ें, एक तो ड्रॉट पड़ेगा, सूखा पड़ेगा तो लोग जो रह रहे हैं उनको पानी की दिक्कत आएगी, एग्रीकल्चर, फूड सिक्योरिटी, ये सारी प्रॉब्लम जो हम लोगों को पता है। दूसरा, वाइल्ड फायर्स बढ़ जाएंगे, जब सूखा पड़ेगा तो वाइल्ड फायर बढ़ेगी, उससे पॉल्यूशन बढ़ेगा, ग्रीन हाउस गैस बढ़ेगी और ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी। तो ग्लोबल वार्मिंग के कारण ड्रॉट आ रहा है और ड्रॉट के कारण वाइल्ड फायर आ रहा है, और ये जो प्रोसेस है, ये साइकिल है, ये कंटिन्यूसली चलती ही जा रही है। अब ये जो रीसेंट ड्रॉट है इसके दो रीज़न्स हैं। पहला रीज़न है एल नीनो, ये हमको ऑलरेडी पता है, ठीक है, कि एल नीनो में क्या हो रहा है, abnormal warming of surface water in equatorial Pacific Ocean. जो इक्वेटोरियल पैसिफिक ओशन है वहाँ पर वार्मिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, जिसके कारण एल नीनो फेनोमेना आता है। जब कूलिंग बहुत ज़्यादा होती है तो ला नीना फेनोमेना होती है। जब एल नीनो होता है तो इस एरिए में भी ड्रॉट पड़ते हैं, जैसे इंडिया में ड्रॉट पड़ते हैं इस एरिए में भी पड़ते हैं।
दूसरा जो इवेंट है, the other weather event is unusually high water temperature in the northern tropical Atlantic Ocean. क्या हो रहा है, जो नॉर्दर्न अटलांटिक ओशियन है वहाँ पर भी वाटर क्या हो रहे हैं, वार्म हो रहे हैं। अब अटलांटिक ओशियन में जो वाटर वार्म हो रहा है उसके कारण भाप बन के वो ऊपर जा रहा है और वही भाप वाला जो एयर है वो कहाँ पर आ रही है, अमेज़ॉन में। अब ये डिसेंड कर रही है, चूँकि ये एयर डिसेंड कर रही है इसलिए यहाँ पर क्लाउड नहीं बन रहे हैं। जब भी एसेंट होती है एयर, वार्म एयर, तो क्या होता है, क्लाउड बनते हैं और फिर प्रेसिपिटेशन होता है। लेकिन ये डिसेंट एयर है, यहाँ पर प्रेशर बढ़ गया है क्योंकि खूब सारी एयर जमा हो गई है और ये डिसेंड करने वाली एयर है, इसलिए यहाँ क्लाउड फॉर्मेशन नहीं हो रही, इसके कारण यहाँ प्रेसिपिटेशन नहीं हो पा रहा है। इन दो रीजंस के कारण ये चीज़ें हो रही है। होपफुली ये चीज़ भी आपको समझ में आ गई होगी। पूरा आर्टिकल इससे ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके इम्पैक्ट क्या हैं तो यही सारी चीज़ें इम्पैक्ट होगी। ये साइकिल के बारे में बात कर लेना, ये एग्जाम्पल की तरह आप यूज़ कर सकते हो। Thank you, enjoy your day, और प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, है ना, फेमस वेमस करो, इतना मेहनत कर रहा हूँ तुम्हारे लिए, ठीक है, थैंक यू.